और उस वक्ती बड़ी खबर आ रही है चीन में तख्ता पलट की अटकले लगाई जा रही है चीन के राश्टपती शेजिन पिंग को हाउस अरेस्ट करनी के भी बात यहाँ पर सामने आ रही है सोशल मीडिया पर दरसल दावा किया जा रहा है ऐसी अटकले इसने लगाई जा रही है क्योंकि चीन में 6,000 घरेलू और अंतराष्टिय उड़ानों को रद करने का दावा किया जा रहा है अला कि बड़ी बात यह है कि चीन की कम्यूनिस्ट पार्टी और सरकारी मीडिया ग्लोबल टाइम्स ने ना तो इसकी पुष्टी की है और ना ही इसका खंडन किया है लेकिन चीन में सियासी तोर पर एक बड़ी खलबली जरूर मची हुई है बीजिंग से 6000 फ्लाइट से रद कर दी गई है शी जिन पिंग के हाउस अरेस्ट की बात भी यहाँ पर निकलका सामने आ रही है हाला कि आधिकारी के तोर पर अग़ी तक इस बात की पुष्टी नहीं की गई है लेकिन चीन में तख्ता पलट सियासी समिकरन बिगडते हुए नजर आ रहे हैं जो कि शी जिन पिंग के पक्ष में बिलकुल दिखाई नहीं दे रहे पिरिट ने पुलिस पर कारवाई नहीं करने का रूफ लगा है